Hello guys, welcome back to my channel. Guys, आज मैं koreanbl drama oh my assistant का episode 3 आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Episode 3 की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ पे episode 2 एंड हुआ था और वो लेडी और कोई नहीं बल्कि मिनियोंग होती है। वो सियोनहो के घर में आई हुई है और सियोनहो से कहती है, क्या तुम जानते हो अगर कोई लेखक देर से अपने काम में हाथ डालता है तो उसके पीडी को रुकने और वेट करने की आवश्यकता होती है। कुछ पीडीज के घर में बच्चे होते हैं, इसलिए उन बच्चों के टीचर्स को भी बच्चों के साथ रहने की जरूरत है। इन दैट केस सबको ओवरटाइम करना पड़ता है। ये बहुत अच्छा है, राइट? और सियोनहो बेचारा क्या कहेगा। फिर मुयोंग को दिखाया जाता है। वो अपने कार में बैठता है और सोचता है वो शायद खुद से खत्म नहीं कर पाएगा, मुझे थोड़ी देर और रुक के उसकी मदद करना चाहिए था। मैं चला आया जबकि ये फिनिश भी नहीं हुआ था। और वो सियोनहो के घर की तरफ निकल पड़ता है। इधर मिनियोंग सियोनहो से कहती है, मैंने सोचा था कि तुम्हें थोड़ा चीयर अप करने के लिए कुछ खाने को लाऊं, तुम ऐसे सो कैसे सकते हो? क्या होगा अगर तुम टाइम पे फिनिश नहीं कर पाओगे तो? सियोनहो कहता है, सॉरी पीडीली, मुझे तो ये भी पता नहीं कि मैं कब सो गया। मिनियोंग कहती है, बहुत अच्छा होता अगर तुम्हारे साथ अभी एक असिस्टेंट होता। फिर पूछती है, उसका अभी ऑफ है? शियोनहो कहता है, उसके कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार 6 बजे के बाद वो काम नहीं करेगा, प्लीज चिंता मत कीजिए, आधी रात से पहले मैं आपको ये भेज दूंगा। मिनियोंग पूछती है, तुम श्योर हो मुझे फिर से यहाँ आने की जरूरत नहीं है, राइट? शियोनहो कहता है, ऑफ कोर्स नहीं। मिनियोंग कहती है, ठीक है, मैं तुम्हें विश्वास कर रही हूँ, तो फिर मैं अभी जा सकती हूँ? शियोनहो कहता है, प्लीज ट्रस्ट मी। मिनियोंग कहती है, बढ़ते रहो मिस्टर शिन, कीप फाइटिंग। और वो वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद शियोनहो सोचता है, मुझे तो अभी भी नींद आ रही है, मुझे एक शावर लेना चाहिए। इधर मिनियोंग जब उस बिल्डिंग से निकल रही होती है, मुयोंग भी वहाँ पे पहुँचता है और वो इमेजिन करता है शियोनहो एक क्यूट सा फेस लेके उससे कहता है, थैंक यू मुयोंग, मेरे पास तुम्हारे सिवा और कुछ नहीं है। मुयोंग सोचता है, ऑल राइट, सिर्फ आज के लिए 2 घंटा इनफ होना चाहिए। फिर वो कार से उतरता है और शियोनहो के फ्लैट की तरफ देखता है कि लाइट जल रही है। फिर मुयोंग उसके फ्लैट के अंदर घुसता है और तभी शियोनहो भी बाथरूम से निकलता है और ऑब्वियसली वो शर्टलेस होता है। उसे देख के मुयोंग सोचता है उसका बॉडी कितना सुंदर दिख रहा है। शियोनहो मुयोंग को पुकारता है तो वो अपने ख्यालों से बाहर आता है और कहता है, मैंने सोचा कि तुम अकेले काम करते करते थक गए होंगे, इसलिए मैं हेल्प करने के लिए चला आया, लेकिन सिर्फ 2 घंटे, मैं कल देर से आऊंगा।
शियनहो कहता है, थैंक यू मुयोंग, प्लीज अंदर आओ। फिर दोनों काम कर रहे होते हैं। काम हो जाने के बाद शियनहो कहता है, मैंने भेज दिया, दैट्स अ रिलीफ। तुम भी थक गए होगे मुयोंग। अब जब हमने बाधा को पार कर लिया है, क्या हमें एक ब्रेक लेना चाहिए? मोयोंग पूछता है, बाय द वे तुम्हें ठंड नहीं लग रहा है? शियनहो कहता है, शायद रात ज्यादा हो गया है इसीलिए। मोयोंग पूछता है, क्या मैं बॉयलर को ऑन कर सकता हूँ? शियनहो कहता है, वेल बॉयलर टूट गया है और मैं इसे ठीक करवाना भूल गया। मोयोंग पूछता है, तो हीटर के बारे में क्या ख्याल है? शियनहो कहता है, हीटर मुझे लगता है मेरे पास एक है, और हीटर को ऑन करते ही वो जल जाता है। फिर शियनहो पूछता है, क्या तुम्हें एक स्वेटर चाहिए? मोयोंग मना कर देता है। शियनहो पूछता है, तो फिर ब्लैंकेट? मोयोंग उसके लिए भी मना कर देता है। शियनहो पूछता है, तो फिर क्या हमें ड्रिंक करना चाहिए? ये जरूर तुम्हें गर्माहट देगा। मोयोंग कहता है, ठीक है। फिर मोयोंग खाने के लिए कुछ बना के लाता है। शियनहो पूछता है, मोयोंग तुम्हें पता है ऐसी चीजें कैसे बनाया जाता है? फिर दोनों चीयर्स करते हैं। शियनहो कहता है, ये अब गर्म हो रहा है। मोयोंग पूछता है, क्या तुम वोडका भी पीते हो? शियनहो कहता है, ये पीडी ली ने गिफ्ट की थी, मुझे पता नहीं था कि ये कैसे पीते हैं, इसीलिए मैंने इसे रख दिया था। फिर कहता है, मुझे थोड़ा और दो। मोयोंग उसे देता है और कहता है, अगर तुम ज्यादा पियोगे तो तुम काम नहीं कर पाओगे। शियनहो पूछता है, तो क्या हम इसे एक रात कहे? मेन पार्ट ओवर हो गया है। जब से तुमने यहाँ पे काम करना स्टार्ट किया है, मैंने अभी तक तुम्हारा ऑफिशियली वेलकम नहीं किया। हम एटलीस्ट ड्रिंक कर सकते हैं। मोयोंग कहता है, ओके, आज बहुत लंबा दिन था, तुम जैसा चाहो वैसा कर सकते हो। शियनहो पूछता है, बाय द वे मोयोंग, तुम एक असिस्टेंट के रूप में क्यों काम कर रहे हो? तुम्हारा जो स्किल्स है उससे तुम आराम से अकेले काम कर सकते हो। मोयोंग कहता है, स्कूल के दिनों में मैं एक ऑथर बनना चाहता था, लेकिन कैरेक्टर्स कैसे ड्रॉ करते हैं वो समझ नहीं पाता था, और नेक्स्ट सीन क्या होना चाहिए वो भी नहीं। ये सब चीजें मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है। जिस कारण से मैंने ड्राइंग करना स्टार्ट किया वो किसी एक व्यक्ति के कारण था जिसे मैं पसंद करता था। शियनहो पूछता है, मोयोंग क्या तुम्हारा कोई गर्लफ्रेंड नहीं है? मोयोंग कहता है, नहीं है। और तुम्हारा? शियनहो कहता है, मैं मैं पिछले तीन साल से सिंगल हूँ। मोयोंग कहता है, ओह आई सी, और सोचता है, मतलब पीडी ली मिनयोंग के साथ इसका कुछ नहीं है, लेकिन मैं अभी भी श्योर नहीं हूँ कि सच में कुछ नहीं चल रहा है। शियनहो कहता है, तीन साल पहले वो मेरी पहली प्यार थी, उसने मुझसे बहुत कुछ एक्सपेक्ट की थी। तुम कॉमिक्स क्यों ड्रॉ करते हो? तुम्हारे पास कार क्यों नहीं है? तुम्हारे पास पैसे नहीं है, घर नहीं है, फ्यूचर नहीं है। मोयोंग सोचता है वो कितना बुद्धू है।
शियोनहो पूछता है, और तुम्हारा क्या मोयोंग, क्या तुम किसी को डेट नहीं करना चाहते? मोयोंग कहता है, नहीं ठीक है, मैं रिलेशनशिप्स मेंटेन करने में अपना एनर्जी नहीं यूज करना चाहता। और अपने मन में सोचता है, लेकिन अगर वो तुम हो तो मैं ये करूँगा। शियोनहो कहता है, तुमने जो कहा वो सच है, लेकिन क्या हमें उनसे भी कोई एनर्जी नहीं मिलती? मैं बस वो गर्माहट चाहता हूँ जब हम साथ हो, वो जरूर अच्छा फील होगा। मुयोंग सोचता है, अगर वो मेरे जैसा होता तो मैं अभी उसे हक कर लेता। और फिर से दोनों ड्रिंक करते हैं। और फिर मुयोंग सोचता है, वेट, तुम क्या सोच रहे हो? तुम्हें पहले सच जानने की जरूरत है को मुयोंग। फिर दिखाया जाता है शियोनहो एकदम टल्ली हो गया है। शियोनहो कहता है, मुयोंग मैं तुमसे एक फेवर चाहता हूँ। मुयोंग कहता है, मैं रिफ्यूज कर रहा हूँ। शियोनहो कहता है, ऐसा मत करो, बस एक बार मेरी मदद करो प्लीज। मोयोंग पूछता है, क्या है? अगर तुम कॉन्ट्रैक्ट डिटेल्स को चेंज करना चाहते हो तो ना है। शियोनहो कहता है, मैं तुम्हें ड्रॉ करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ अपर बॉडी। मोयोंग पूछता है, क्या नेकेड? शियोनहो कहता है, इसे गलत तरीके से मत लो, मैं बस ड्रॉ करना चाहता हूँ। मोयोंग सोचता है, इसे हुआ क्या है? शियोनहो कहता है, मेरे पास न्यूड्स ड्रॉ करने की ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज नहीं है। ये जॉब स्टार्ट करने से पहले मैंने न्यूड ड्राइंग क्लब ज्वाइन करने के बारे में भी सोचा था। मोयोंग कहता है, मुझे नेकेड होना पसंद नहीं है। शियोनहो कहता है, बस एक बार प्लीज। मोयोंग ना कहता है। शियोनहो कहता है, तुम नेकेड नहीं होगे, सिर्फ अपर बॉडी, तुमने भी मेरा देखा था। मोयोंग सोचता है, वो तुम्हारा एक्सक्यूज है और कहता है, मेरा वो देखने का कोई इंटेंशन नहीं था। शियोनहो कहता है, मैं तुम्हें ये पूरी रात देखने दे सकता हूँ। मोयोंग पूछता है, मिस्टर शिन क्या तुम ड्रंक हो? शियोनहो कहता है, हाँ मैं ड्रंक हूँ। मोयोंग कहता है, मैं ऐसा नहीं करूँगा। शियोनहो एक क्यूट सा फेस लेके कहता है, प्लीज हेल्प मी प्लीज, और मोयोंग मान जाता है। फिर दिखाया जाता है मोयोंग शर्टलेस बैठा हुआ होता है और शियोनहो उसे ड्रॉ कर रहा है। मोयोंग खुद से ही पूछता है, मैं इस पॉइंट पर कैसे पहुंचा? को मोयोंग तुमने ना क्यों नहीं कहा? फिर शियोनहो से कहता है, जल्दी से ड्रॉ करो। शियोनहो कहता है, ओके, और वो ड्रॉ कर रहा होता है। मोयोंग फिर से पूछता है, तुम्हें ड्रॉ करने में कितना टाइम लगेगा? एक मिनट से ज्यादा हो गया है। शियोनहो कहता है, बस कुछ और पेजेस, मैं अलग अलग एंगल से ड्रॉ करना चाहता हूँ। फिर शियोनहो उसके करीब जाके ड्राइंग कर रहा होता है। मोयोंग पूछता है, क्या तुम इस मामले में बहुत सीरियस नहीं हो रहे हो? आदमी का शरीर ड्रॉ करने में मजा ही कहाँ है।
शियोनहो कहता है, तुम शायद नहीं जानते, लेकिन तुम्हारा फेशियल एक्सप्रेशंस अट्रैक्टिव है। ये सामान्य लगता है, लेकिन ये इंटरेस्टिंग है, सेक्सी है। और दोनों एक दूसरे को देखते हैं। फिर शियोनहो मोयोंग के करीब जाता है। मोयोंग सोचता है, मुझे नहीं पता कि किसने ये शुरू किया, मुझे नहीं पता कि ऐसे क्यों हो गया। शुरू में मैंने ऐसा होने की प्लानिंग नहीं बनाया था। और दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। फिर दिखाया जाता है नेक्स्ट डे मॉर्निंग शियोनहो की नींद टूटती है। वो उठ के बैठता है और कहता है, क्या मैंने कल रात को बहुत ज्यादा पी लिया था? फिर वो उन स्केचेस को देखता है जो उसने पिछली रात को बनाया था। वो उनको अच्छी तरह से देखता है और तब उसको पिछली रात की बातें याद आता है। उसे तो झटका लग जाता है। वो सोचता है, नहीं, ये डेफिनेटली एक किस नहीं है। नहीं, क्या मैं लड़कों को पसंद करता हूँ? मैंने तो कभी इसके बारे में सोचा भी नहीं। फिर सोचता है, वेट, लेकिन ये सेक्सी था। अरे मैं जरूर पागल हो गया हूँ। क्या मैंने सच में ऐसा कहा? मुझे क्या करना चाहिए? मैं उसे कॉल करने की कोशिश करता हूँ। मैं अब मोयोंग से नजरें कैसे मिलाऊंगा? और वो मोयोंग को कॉल करता है। इधर मोयोंग सोचता है, मैंने मिस्टर शिन को किस किया, ये डरावना है। और एपिसोड थ्री यहीं पे एंड हो जाती है। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।